Hello students, today will discuss the science of 7th class So in 7th class of science chapter 4 is going on In chapter 4 we were teaching about the thermometers Today we will teach you a new thermometer that is called laboratory thermometer एक नया thermometer है जिसे laboratory thermometer बोलते हैं अब देखें लेबोरेटरी थर्मोमीटर का क्या मतलब होता है इस थर्मोमीटर मीजर दा टेंपरीचर और अगर अग्जेक्ट यह थर्मोमीटर किसी दूसरी वस्तूं के टेंपरीचर को मीजर करने में यूज किया जाता है अगर अग्जेक्ट जैसे like boiling water boiling water को मीजर करने में यूज किया जा सकता है इस thermometer का use boiling water का temperature मीजर करने में यूज किया जा सकता है and ice ice का temperature मीजर करने में यूज किया जा सकता है and is commonly used in the laboratory इनको प्रायाहां laboratory में यूज किया जाता है इहां पर laboratory जो प्रियोग शालाएं होती है चिक है लेबोरीटरी में यूज़ किया जाता है क्लिनिकल थर्मोमेटर यह थर्मोमेटर की तुलना में ज्यादा लंबा हुता है ठीक है तो इस मुस्च लॉंगर देन दा क्लीनिकल थर्मोमेटर एंड ड़स नॉट है और इसमें किंक नहीं होता है किंक मतलब गांट की तरह की सरचना जो होती है शिरा वो नहीं होता है किंक इन दा ग्लास्ट्यूब इट कॉमनली है जा कैलिवरीशन ऑफ माइनस 10 डिग्री सल्सियस तो 100 डिग्री सल्सियस इसमें जो है न वह वह डिग्री सल्सियस मीजर करता है ने वह माइनस 10 डिग्री सल्सियस से 100 डिग्री सल्सियस तक इसे इससे मीजर किया जा सकता है तो यह था लैबोरीटरी धर्मोमीटर जिसमें बताया कि इस थर्मोमीटर मीजर तेंप्रीचर और अबजेक्ट किसी अबजेक्ट का टेंप्रीचर मीजर करने भी यूज किया जाता है जैसे बॉइलिंग बाटर उबलता हुआ पानी आइस बर्फ और इसको प्राया लेवरिटरी में यूज किया जाता है क्लिनिकल थर्मोमेटर के कंपैजन में यह ज्यादे लंबा होता है दस नोट है किंक इन ग्लास ट्यूब और ग्लास ट्यूब पर कोई गांट जैसी सब्सक्राइब नहीं होती है इत कॉमनली था कलिबरेशन अफ माइस टेग्री साल्सियस तो एंडरेट इन टेग्री साल्सियस तक इसे मीजर किया जा सकता है ओके सो इस इस अबाट दा लेवरिटरी थर्मोमेटर इन अफ वर तोड़ था था था